Pakistan showbiz industry में बहुत से अदाकार ऐसे भी हैं जो कि आला डिग्री याफ्ता हैं, मगर इसके बावजूद showbiz industry में आए। हालांकि इनके पास करियर में करने को और भी बहुत कुछ था। आज के इस वीडियो में हम इन अदाकारों के बारे में बात करेंगे जो कि असल जिंदगी में डॉक्टर हैं। इनमें से कुछ अदाकार तो ऐसे हैं जो कि हर वक्त टीवी स्क्रीन पर नजर आते हैं, मगर चंद एक ऐसे भी हैं जो कि टीवी पर तो बहुत कम दिखाई देते हैं, मगर अपने काम की वजह से जाने जाते हैं। नंबर वन पर हैं शाइस्ता लोधी। पाकिस्तानी अदाकारा और होस्ट शाइस्ता लोधी कराची में अपना एक क्लिनिक चला रही हैं और वो लोगों की स्किन को खूबसूरत और बेहतर बनाती हैं। आप में से बहुत कम लोग ये जानते होंगे कि शाइस्ता लोधी कॉस्मेटिक सर्जन हैं और जिल्द की डॉक्टर हैं। जब इन्होंने showbiz industry में कदम रखा तो ये अपने काम में माहिर न थी, मगर अब ये मुकम्मल तौर पर महारत हासिल कर चुकी हैं और अब टीवी के साथ साथ अपने क्लिनिक पर भी बाकायदा नजर आती हैं। तमाम showbiz सितारे इनके पास ट्रीटमेंट करवाने जा चुकी हैं, जिसकी तस्वीर ये अपनी सोशल मीडिया अकाउंट पर शेयर करती रहती हैं और ये इस वक्त अपने दोनों कामों में एक्टिव दिखाई देती हैं। नंबर टू पर आती हैं नादिया हुसैन। नादिया हुसैन एक एक्टर और होस्ट होने के साथ साथ एक डेंटिस्ट भी हैं। नादिया हुसैन ने एमबीबीएस की डिग्री जिन्नाह कॉलेज से हासिल की। इसके अलावा नादिया हुसैन एक कॉस्मेटिक सर्जन भी है। इनका अपना कॉस्मेटिक ब्रांड और सैलून भी है। मॉडलिंग की दुनिया में भी नादिया हुसैन का एक बहुत बड़ा नाम है। नंबर थ्री पर आते हैं फहद मिर्जा। सरवत गिलानी के शोहर फहद मिर्जा एक अदाकार होने के साथ साथ एमबीबीएस डॉक्टर भी हैं और ये प्लास्टिक सर्जन हैं जो कि इस वक्त लियाकत नेशनल हॉस्पिटल में काम कर रहे हैं। फहद मिर्जा ने टीवी पर ज्यादा काम नहीं किया, मगर entertainment industry से जुड़े रहने के लिए वो कुछ न कुछ करते रहते हैं और ये अपने दोनों कामों को पसंद करते हैं, जिस पर इन्हें वाकई फख्र है। और ये हॉस्पिटल में अपने बेहतरीन काम को सोशल मीडिया पर पोस्ट करते रहते हैं। नंबर फोर पर आते हैं अदील चौधरी। एक एक्टर, मॉडल और सिंगर होने के साथ साथ अदील चौधरी एक डेंटल भी हैं। इन्होंने लाहौर के मशहूर कॉलेज से डिग्री हासिल की। इसके अलावा अदील चौधरी को बॉलीवुड में भी काम करने की ऑफर मिल चुकी है। एक्टिंग में आने के बाद अदील चौधरी ने अपने डेंटिस्ट होने को एज अ प्रोफेशन नहीं लिया, क्योंकि एक्टिंग में आना इनका पैशन है। नंबर फाइव पर आती हैं आमना शेख। अदाकारा आमना शेख न्यूयॉर्क सिटी में पैदा हुई। इन्होंने अपनी तालीम भी न्यूयॉर्क से ही मुकम्मल की और आमना शेख एक एक्टर और मॉडल होने के साथ साथ एक फार्मासिस्ट भी हैं और ये इस वक्त एक फार्मासिस्ट के तौर पर भी काम कर रही हैं। नंबर सिक्स पर आती हैं मज़ना इब्राहिम। अदाकारा मज़ना इब्राहिम एक मल्टी टैलेंटेड अदाकारा हैं और ये एक फिजिशियन भी हैं।
मजना इब्राहिम अफ्रीका में पैदा हुई और ये एक अवामी स्पीकर भी हैं, जिन्होंने हाल ही में कारपोरेट वर्ल्ड से ताल्लुक़ रखने वाले लोगों की तरबियत का आगाज़ भी किया है। और ये पुरअतमाद और पुरजोश ख़ातून हैं जो कि हमेशा कुछ ना कुछ नया करना पसंद करती हैं। इनके लिए एक अदाकार और डॉक्टर होना काफ़ी नहीं, इन्हें यकीन है कि ये और भी बहुत कुछ कर सकती हैं। नंबर एट पर आती हैं फ़राह हुसैन, पाकिस्तानी अदाकारा और होस्ट, जिन्हें हम एक लंबे अरसे से टीवी स्क्रीन पर देखते रहे। वो एक डॉक्टर भी हैं। जी हाँ, आप में से बहुत से लोग ये जानकर ज़रूर हैरान होंगे कि वो एक डॉक्टर भी हैं। नंबर नाइन पर आती हैं फजीला अब्बासी। पाकिस्तानी कामयाब अदाकार हमजा अली अब्बासी की बहन फजीला अब्बासी एक टीवी होस्ट रह चुकी हैं और ये एक मशहूर और ये एक मशहूर डर्मेटोलॉजिस्ट भी हैं। इसी वजह से ये टीवी पर बहुत कम दिखाई देती हैं। नंबर टेन पर आते हैं सैयद जबरान। पाकिस्तानी अदाकार सैयद जबरान एक मशहूर अदाकार हैं। ड्रामा सीरियल रांझा रांझा करदी में इनकी बेहतरीन अदाकारी पर इन्हें खूब सराहा गया। बहुत से लोग ये नहीं जानते कि सैयद जबरान रावलपिंडी मेडिकल कॉलेज से एमबीबीएस की डिग्री हासिल कर चुके हैं, मगर फिर इनके दोस्त ने इन्हें कमर्शियल के लिए एडिशन देने का चैलेंज दिया और ये ऐसी शर्त थी जिसके बाद ये अदाकार बन गए। लेकिन ये सब डॉक्टर बनने के बाद हुआ कि उन्होंने डॉक्टर के बजाय अदाकार बनने का फैसला किया। पाकिस्तानी showbiz industry से ताल्लुक़ रखने वाले इन अदाकारों के डॉक्टर होने से मुतल्लिक जानकर आपको कैसा लगा? कमेंट्स में अपनी राय का इजहार ज़रूर करें। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलेगा। तो आज के लिए सिर्फ इतना ही। कल मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। अल्लाह हाफ़िज़।